हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी लोगों से एक निवेदन करने के लिए उपस्थित हुआ हूं। अभी हाल फिलहाल में आप लोगों ने देखा कि पॉलिटेक्निक स्टूडेंट ने सुसाइड अटेम्प्ट किया और वो उसमें सफल हो गया, मतलब सुसाइड कर लिया उसने। कितने दुख की बात है, उसके पीछे क्या रीज़न था, कैसा था। जैसे लोग कह रहे हैं कि यूपीपीटी का रिज़ल्ट अच्छा नहीं आया, वो स्टूडेंट अपने रिज़ल्ट से परेशान था, इसलिए उसने ऐसा कदम उठाया। मैं डियर स्टूडेंट्स आपको ये कहना चाहता हूँ, ऐसा कदम जो उठाते हैं वो कायर होते हैं। आप लोग कभी भी कितनी भी मुश्किल आ जाए ज़िंदगी में, कभी भी ऐसा कदम नहीं उठाएंगे। आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी लोगों से ये प्रॉमिस लेना चाहता हूँ, आपसे ये मैं वादा करा लेना चाहता हूँ। रिज़ल्ट अच्छा आया ख़राब आया, ज़िंदगी नहीं ख़त्म हो जानी चाहिए। और ज़रा आप ये सोचिए, अगर ऐसा करके कोई बच्चा इस तरीके से कदम उठा लेता है तो उसके पीछे जो ज़िंदगियाँ लगी हुई हैं, उसके माँ बाप जो हैं, उसके भाई बहन हैं, उनके ऊपर क्या बीतती होगी। तो इसलिए आपका रिज़ल्ट कैसा हो, कभी भी अपने दिमाग में इस तरह के निगेटिव थॉट ना आने पाए, ये आप सभी लोगों से हमारी रिक्वेस्ट है। कभी भी कभी भी आपके माइंड में ऐसे निगेटिव थॉट आए तो ज़रा एक बार अपने माँ बाप के बारे में ज़रूर से ज़रूर सोच लीजिएगा। आप तो चले जाएंगे, आप ऐसी गड़बड़ी कर देते हैं, ऐसे बच्चे ऐसी गड़बड़ी कर देते हैं, लेकिन उस सिचुएशन में माँ बाप की ज़िंदगी नरक हो जाती है। उनके लिए सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है बिना आपके सर्वाइव करना। शायद आप हमारी फीलिंग को, हमारी बात को समझ पा रहे होंगे। उस बच्चे के लिए हमारी संवेदनाएं उसके साथ हैं, बेहद दुख है इस तरीके से, लेकिन ये ज़िंदगी है, इसमें उतार चढ़ाव लगा रहेगा। कॉपियाँ नहीं सही चेक हुई हैं, आप रिवैल्यूएशन के लिए अप्लाई किए हैं, देखा जाएगा कैसे क्या होगा, ठीक है ना। वो अपना एक सिस्टम है, उसके लिए हम कंप्लेन कर सकते हैं, अपने कॉलेज के माध्यम से रिक्वेस्ट कर सकते हैं, जो कुछ भी हमारे पास है उतना हम लोग कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए हम अपनी ज़िंदगी को दांव में लगा दें, कुछ ऐसा कदम उठा लें जिससे हमारा परिवार किसी को मुंह दिखाने लायक ना बचे, ऐसी कंडीशन कभी भी डियर स्टूडेंट्स नहीं आनी चाहिए। जो स्टूडेंट्स इस तरीके से करते हैं, कहीं ना कहीं मेरे हिसाब से वो कायर हैं और स्वार्थी हैं। अपने स्वार्थ में अपने माँ बाप की ज़िंदगी ख़राब ना करें। इसलिए डियर स्टूडेंट्स, रिज़ल्ट कैसा भी होगा, ज़िंदगी वहाँ पर समाप्त नहीं हो जाएगी। ज़िंदगी का नाम चलते रहना है। कहीं किसी प्रकार की कोई समस्याएं आएँ, अपने सीनियर के साथ, अपने दोस्तों के साथ, अपने मम्मी पापा के साथ, छोटे बड़े भाई भाई बहन के साथ डिस्कस कर लीजिए, अपने दिमाग को हल्का कर लीजिए। कहीं पर भी अपने दिमाग पर इस तरह का कोई भी सोच हावी नहीं होने देंगे। आज के इस वीडियो के माध्यम से आप सभी लोगों से हम ये रिक्वेस्ट करते हैं, उम्मीद करते हैं, हाथ जोड़ करके विनम्र निवेदन करते हैं कि अपने माँ बाप को ऐसी सज़ा मत दीजिए। आपको लगता है कि हम चले जाएंगे तो ठीक नहीं है, ये ये बिल्कुल किसी भी तरीके से ठीक नहीं है। इसलिए डियर स्टूडेंट्स, कभी भी इस प्रकार का अगर दिमाग में आपकी थॉट आती है अपने माँ बाप के बारे में एक बार ज़रूर सोचिएगा और आगे मेहनत करेंगे तो सब अच्छा होगा। एक छोटी सी दिक्कत के लिए हम इस तरीके से कदम उठाएं, ये बिल्कुल ठीक नहीं है। तो आपके आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी लोगों से बार बार हाथ जोड़कर निवेदन करता हूं कि अपने दिमाग में या अपने दोस्तों के दिमाग में इस प्रकार से कभी भी कोई ख्याल आता है तो उसको आप सकारात्मक रूप में लेंगे और अपने माँ बाप को इस तरीके की सज़ा नहीं हो देंगे। अपने परिवार के बारे में सोचेंगे कि हम नहीं रहेंगे तो हमारे परिवार का क्या होगा। बाकी डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। बड़ा दुख होता है इस तरह की घटनाएं देख करके, इसलिए मैंने ये वीडियो आप लोगों के लिए बनाया और आपसे उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो को अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करिए, जिससे बच्चों को इससे मदद मिल सके। ठीक है।